असन जी बहुत बहुत स्वागत है वेलकम टू बॉलिवुड में जंदिगी में दुबारा जो है वो किसी भी टेर्रिस्ट का या कसाब परूल मैं नहीं करोगा यह मैंने डिसाइट खर लिया है फिजिकल से जाधा मेंटल आपको स्ट्रॉंग बनना पड़ा वो कारेक्टर करने के लिए किसी भी कैरेक्टर को अगर जब तक आप इंटर्नली अगर उसको आप फील लहीं करेंगे तो वह फिजिकालिटी में वह एक्सप्रेशन बॉडि लागविज में वह बात नहीं आपा उस इमोशन के साथ करेक्टर हो पाती है जब वह आप करेक्टर कर रहे थे बहुत की ज़्यादा आपको मेंटली ट्रॉमा से भी गुजरना पड़ा और जब घर कहुंसते थे शूटिंग करके रात में तो क्या क्या फिलिंग होती थी क्योंकि उस करेक्टर को आप जी रहे मतलब यह वही बात है कि आप किसी चीज़ से हेट कर रहे हैं और आपको उसके सब्सक्राइब जीना है और मैं वह वैसा हो जाता था बट धीरे धीरे क्यूंकि आपको आपकी पहली फिल्म है बड़े लेबल पर तो आपको पर्फॉमिंस भी देना है आप बहुत जादा अगर सोचेंगे तो जाने आप बाहर नहीं आ पाएंगे तरियर का भी सवाल होता है मैं इसलिए मैंने कहा कि मैं जंदगी में दुबारा जो है वो किसी भी टेररिस्ट का या कशाब परूल मैं नहीं करोगा यह मैंने डिसाइट कर लिया है हमने यह भी सुना संजीव कि लोग आपसे नफरत करना लगे थे मतलब अब जब आप कहीं जाते थे या कुछ ऐसा सुशल मीडिया पर भी कुछ ऐसी थी जो है एक तरीके से आप तक पोशने लगी थी एक इंट्रवीव चला था जिसमें लोग मतलत दिखाए गए थी कि लो अब भी लोग मुसे बहुत प्यार करते हैं कि एक इनोसेंट सा लड़का कैसे इस कैरेक्टर को उस तरीके से कर गया कि आप ध्रिणा करने पर नफरत करने पर मजबूर हो जाए तो वह एक अचेव्मेंट है मेरे लिए ना पटेगर के सामने परफॉर्म करने में छोड़ा लेकिन क्या होता ना कि जब उस समय में चार साल स्ट्रगल कर चुगा था काम ढून रहा था और कुछ भी ऐसा मेरे पास था नहीं कि जिसे मैं प्रूफ कर पाऊं तो यह एक अगर मैं डरूँगा तो मैं काम कैसे करूँगा तो मैंने कहा डर को साइड रखो अभी प्रूफ करो अपने आपको और अगर मैं प्रूफ कर लेता हूं तो फिर बाद में सब ठीक हो जाएगा कबीर सिंग जैसी बड़ी हिट मूवी उसका भी आफर आया था और आपने वो फिल्म नहीं की उसमें तो खैर मतलब मैं क्या बोलू मुझे एक और फिल्म मिली थी इस टाइम प मैंने चुना तो बट मुझे कोई मलाल नहीं है क्योंकि मेरी वो भी फिल्म अच्छी चली उसका एक हिंदी रिमे पोरा भी तो उसमें भी मैं वही जो नेगटिव लीड़ किया था वो सेम कैरेक्टर यहां हिंदी में मैं प्ले करूँगा अब ही मेरी एक फिल्म नेक्स मन् इसके उपर कुरी कहानी चलती उसका कैरेक्टर मैं प्ले कर रहा हूं बीपक नाम का कैरेक्टर है जो एका पढ़ा लिखा है नौकरी नहीं पिलती है उसको न्याए कैसे मिलता है इसको पर इसारी कहानी है और मैं आश्वस्त गर सकता हूं कि जैसे 96-11 देखने के बाद आप तो दो तीन दिन तक मेरे character के बारे में जरूर सोचेंगे इस मंद के end में मेरे खाल से trailer जो film का आने वाला है मैं वह ऐसा उम्मीद कर रहा हूँ कि अगर audience जो है film को 60-70% भी पसंद कर लेती है इस film को, तो as an actor मुझे बहुत benefit मिल लागा और एक बहुत अच्छा रहाएगा मेरे लिए लिए Sanjay thank you so much अब समसे बात करने के लिए और हमाई तरफ से धेर सारी शुब कामना best wishes आपकी नई movie के लिए thank you so much दोस